हेलो अच्छो वेलकम तो यूर ओन चैनल मैथमास्टर तोड़े विया वहीं तो सॉल कुश्चिन नमबर 7 13.3 सर्फेस अर्या वॉल्म क्लास 9 राइट कल हमने कुश्चिन 6 किया हुआ था ओके आपने रिपीट पक्का किया होगा प्लीज कैल्कुलेशन पर ध्यान देजिए औ तो स्टार्ट करें इस कुश्चिन को इस कुश्चिन पर दिया हुआ है एक बार में कुश्चिन को रीडाउट करता हूं और जॉकर्स कैप इस इन दे फॉर्म और राइट सर्कुलर कॉन और बेस रेडियास 7 cm and height 24 cm find the area of sheet required to make 10 such caps 10 such caps इमन्दब पहले surface area निकालेंगे उस cap का जितना material लग रहा है फिर उसको 10 से इंटू करके 10 cap का surface area निकालेंगे तो सबसे पहले हमें इस surface area के लिए चीह होगा slant height और वह हम निकालेंगे फार्मुले में यूज करके slant height का right slant height L is equal to होता है L is equal to the root over h square plus r square right तो h square की value put कर देते हैं तो यहाँ पर value आ जाएगी h कितना 7 का square r r is the 7 h is 24 right 24 का square plus 7 का square का तो यह कितना हो जाता बच्चों मेंने square हमें सब बोला है कि square आपको याद होने चीह है है ना math में आग लगाने के लिए square तो याद होने ही चीह right तो देखें square 24 का square होता है 576 और 7 का square होता है 49 यह आगया बच्चों 625 यह हमारे पास आगया 625 जिसका रूट होता है हमारे पास यह आजाएगा 25 तो slant height कितनी आलगी 25 cm ठीक है आप इसका curve surface ही जाए निकालते है curve surface देरे का formula रखा बार इसमें सीधे लिखेंगे पाई कितना है 22 by 7 into r कितना है 7 into l कितना है 25 7 से 7 cancel out हो जाता है तो यहाँ पस्ता 25 into 2 25 का डेबन 25 तूजा 50 carry 5 25 तूजा 50 यह हमारे पास आगया इसका cm square एक का surface area तो कितनी का पूछा है उसमें पूछा है कि 10 such caps so area of उसमें पूछा है कि find the area of sheet required to make the 10 such caps is equal to 550 into 10 is equal to हो जाएगा 55 00 cm square तो कितना sheet required हमें कितना sheet required required sheet is 5 तो answer हो जाएगा req ad required sheet is equal to 550 cm square this is your answer ओक बच्चों please note it down और इसको तब तक कीजेगा जब तक कि आप इसके